बहुत सुन्दर प्रसंगिस को भी समझ लेना, शंकर के शिविलिंग को बनाने के लिए मिट्टी कहां की होना चाहिए, किस जगहां पर बनाना चाहिए, मिट्टी में कैसा जल मिलाना चाहिए, जब शिविलिंग का निर्मान करें, शंकर के शिविलिंग को जब बनाए, तो उससे पहले केसे बनाए उस तक का विधान शीव महापुराण में और लिंग पुराण में कहा गया, महाराज कहा क्यारे की मिट्टी हो, क्यारा मतलब समझ यह गा, जिस मिट्टी पर कोई गंदगी ना करी गई हो, ऐसी जगहा का कोई भाग मिट्टी का लाए, जहां कोई मिट्टी का किस तरह से बनाया जाए, और कैसी मिट्टी हो, और उसमें पानी केसा मिलाया जाए, कैसा शीविलिंग तैयार करा जाए, उसका विधान बढ़नन नहीं कर पाए, परन्तु आज कता निकली है तो उसको सुने, क्यारे की मिट्टी, मतलब जिस मिट्टी पर कोई कंदगी ना करी गई हो, ऐसी जगा की मिट्टी को ले कर जाए, और मिट्टी को लाने के बाद थोड़ा पानी का सीचन कर दें, अगर इत्र भी नहीं है, तो जल के अंदर थोड़ा सा इत्र डाल कर मिट्टी का सीचन कर दें, अगर इत्र भी नहीं है, तो जल के अंदर नहीं है तो एक बेल पत्र जल के अंदर डाल कर उस पानी का सीचन कर दें लगा है तो जिस दिन बनाएगे उसदिन सीचन दो, मिट्टी पर पानी का सीचन भले जादा मठ डालो पर चीटा तो उस दिन लगा देना चीए जिस दिन घर में निर्वाण करो एक बिन अपने पानी का जो मटका होता है हंडा होता है रसोई घर में जहां पानी भर तर रखते हो उसके नजदीक में एक कलश जिसमें अलग से ताजा जल भरा जाए और उस पर प्लेट धकी हो और उस पर एक चावल का दाना रखा हो उस जल को लेकर आओ थोड़ी दिर रखा रहे आदा गंटा दो गंटा तीन गंटा पंदरा मिनिट बीस मिनिट पर वो पानी वहां रखा हो मति के चूले होते थे जब चूला बंद नहींगा था तो उसको गीला करकर ऑवर पानी में उसको गिला करकर पूरे चोके को रशोई घर को पोचा जाता था तो भी उसको पोटा लगा देता तो पहला पार्तिव शिवलिंग का निर्मान सावन के महिने में अगर आप शिवलिंग बनाते हैं तो नियम ध्यान रखिएगा मारत लिंग पुरान से हैं इसका निय जलका चीता देना चीता जरूर देना है घर में लेकर आया और जलका चीता ऊना जरूर धर दो दिन तक तीन दीन तक मिटू रखी हुए है और उसके बाद अगर आपने पड़िक कश düşün नहीं दिया और आपने डेन्ट मि प्रमाण नहीं जल कचिता अवश फिर उसको रख दें पंद्रा दिन बाद बनाओ चार दिन बाद बनाओ तीन दिन बाद बनाओ दो दिन बाद बनाओ शिवलिंग जब बनाओ तब उस मिट्टी को जो कलश आपने रसोई घर में रखा है चावल का दाना रखकर प्लेट के ऊ उपर अर्थात उस कलश का जल उस मिट्टी में थोड़ा सा डाली है क्यों डाला जाता है उसका भी भाव वर्णन किया है अब भविष्ट पुराण इसकंद पुराण और अगनी पुराण इन तीनों से ले लिया गया वर्णन किया गया जब उस कलश का जल हम डालते हैं तो उस कलश में पित्रों का भाव आजाता है, अनपूर्णा का भाव आजाता है, घर में लच्छमी का भाव आजाता है, संपदा का भाव आजाता है, पूरे 24 घंटे के अंदर एक छड़ के लिए रसोई घर में 33 कोटी देवता आते हैं, तो वो देवता का सारा भाव उस कलश के अदर आजाता है और वो जल जब हम उस मिटटी में मिलाते हैं तो गंगा यमN er Grace ओ इसलिंग और जाती है तो जब हम मिटटी में मिलाते हैं तो मिट्टी पवित्र हो जाती है पात्र जो होता है उसके नीचे एक बेलपत्र रखी जाता है। क्या रखना है एक बेलपत्र है है। शंकर को जहलने के लिए कोई साधर्ण नहीं है। पात्र जिस पे जहला जाए। स्वयं में गंगा शिवकी जटा में और आप संकर के शिवलिन का निर्मान कर रहे हो कोई साध्रण नहीं हो सकता स्वयं बिदेश्वाइन आप विधेश्य शहीता के अंत्रगत पड़े इसको जानी नहीं का बस एक बेल पत्र भी सीधा भार, वह उततर भी वह उत्तर दिशा में रखना है ठाली के अंतरगत, जब आप शिविलिंग का निर्मान करें, म Polish उत्तर इसके ऊपर जो मियों दणने मिट्टी की दाल सबसे पहले करें सब्सक्राइं नीचे जलाधारी नहिंस चलिए इस दरने के बाद उसी इस बाइब और के पास ने और मिट्टी डाल दीजिए ठीड जलाधारी है कर दिश्य शिवलिंग जलाधारी निर्मित हो गई शंकर जी का संपुर्ण परिवार शिवलिंग से उप यहां पर बगवान संकर का शिव लिंग रखाए यहां से पानी नीचे गिर रहा है, इसके राइट भाग में शिरी गनेजी का इस्थान, लेवत भाग में शिरिकार्थी के जी का स्थान. हो पीच में जो एक मोटी से लाइन होती है जला धारी में वो पारवती जी के सुंदर उत्रि peng च्टी के उपर टिकवंजी रखी रहती है कोसकी उपर से जल वूंद वून नीचे गिरता है यह आप आँट से संघी से जल्ट आते हो तो यह जो पानी घिर्ढ़ा संकर भगवान दोतली और उड़ेस अजोंधारि प्रिवार में आपको गने जी पूजåन अलग जाने की बहुन नहीं पड़ेगी संकर Québec पारवतीजी के पूजान अलग करने की ज़रुत नहीं है और पूरा महर c ofy पूरा ने। को सोते समय केय जरुवत नहीं संकर भगवाण की पाच पुत्रियों का नाम लीजीए जया हात में जल लो पलंग पर बेठो जल रहात में लिया जया आचमंतर विश्यारा चमंतर शामलीबारी पर लिए आचमंतर और देव आचमंतर यह संकर की जो पांच पुत्रियां हैं यह एसी पुत्रियां हैं जो निंद्रा देवी को लेकर आती हैं और हमें विश्राम का आनंद सुप्रदान करते हैं